साथियों नमस्कार, मैं हरिश्चंद्र बर्णवाल आप सभी को विजयादशमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। बुराई पर अच्छाई की जीत का ये त्योहार हम सब के लिए दोस्तों एक बहुत बड़ा संदेश है और इसी संदेश के साथ हम अपने जीवन को आगे बढ़ाएं, नेक कर्म करें और आगे बढ़ें और देश को आगे बढ़ाएं। यही हमारी और आप सब के लिए शुभकामनाएं हैं। तो दोस्तों आज का विषय बड़ा इंटरेस्टिंग है और ये प्योरली चुनाव से जुड़ा हुआ है, मध्य प्रदेश चुनाव से जुड़ा हुआ है। लेकिन इस आज के वीडियो में मैं जो कुछ भी आपको दिखाऊंगा वो किसी ना किसी व्यक्ति विशेष से जुड़ा होगा, लेफ्ट लिबरल गैंग से जुड़ा होगा। लेकिन ये सारा विषय टू विंडो में दिखाऊंगा और आपको दिखाऊंगा ये कि कैसे चुनाव से पहले ये गैंग माहौल बनाता है। और सबसे पहले मैं पुण्य प्रसून वाजपेयी से शुरुआत कर रहा हूं। जब आप देखेंगे ना हैरान रह जाएंगे, ऐसी ऐसी चीजें कैसे माहौल बनाते और उसका नतीजा क्या होता है। मैं दो चुनाव की चर्चा कर रहा हूं, एक गुजरात चुनाव और दूसरा मध्य प्रदेश चुनाव। और देखिए टू विंडो में सारे सारे थंबनेल आपको दिखाऊंगा और उसके बारे में बताऊंगा सब कुछ टू विंडो में। एक थंबनेल है गुजरात चुनाव से पहले का और दूसरा मध्य प्रदेश चुनाव से पहले का। एक एक शब्द मिला लीजिए, आप हैरान हो जाएंगे कैसे लोगों को भ्रमित किया जाता है। देखिए गुजरात में टिकट बंटवारे ने दे दिए बड़े संकेत, ऊपर का भी पढ़ रहा हूं दोनों विंडो में। और दूसरा देखिए जो मध्य प्रदेश चुनाव से पहले का है, टिकट बंटवारे में बड़े संकेत। दोनों में शब्द मिला लीजिए, दोनों एक जैसे हैं और दोनों में कितना फर्क है, एक दो महीने पुराना और एक ग्यारह महीने पुराना। नीचे आइए, ऐसा दांव भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं की हालत खराब। पहले में जो गुजरात चुनाव से पहले और मध्य प्रदेश चुनाव से पहले देखिए, भाजपा के बड़े-बड़े नेताओं की हालत खराब, शब्द मिल गए। और आगे बढ़िए, सब हैरान, गुजरात चुनाव से पहले और मध्य प्रदेश चुनाव से पहले सब हैरान। इतना इतना शब्द एक जैसा, आप सोचिए। और इसीलिए मैंने कहा कि ये जो चोरी है ना, अपने ही कंटेंट की चोरी पकड़ी गई है, कॉपी पेस्ट कर रहे हैं अपने ही कंटेंट को। क्यों? इनको लग रहा है इसी से माहौल बन रहा होगा। तो ये है पहला टू विंडो। अब मैं पुण्य प्रसून वाजपेयी के ही दो और वीडियो का थंबनेल आपके सामने रख रहा हूं, बड़े ध्यान से देखिएगा दोस्तों, बहुत ही इंटरेस्टिंग है।
गांव में कांग्रेस, शहर में आप, बदलने लगी है गुजरात की हवा। गुजरात को हरा दिया भाजपा से, क्योंकि गांव में तो कांग्रेस का कब्जा है और शहर में आम आदमी पार्टी का, और बदल गई हवा। अब दूसरा देखिए, एमपी में प्रियंका पर 41 एफआईआर, मामा को दिखने लगी है हार। दोनों में हार गए, हरा दिया, माहौल बना दिया। अब नीचे का आप इसी टू विंडो में देखिए, देखिए शब्द कैसे मिल रहे हैं। मोदी भागवत तक हैरान, ये गुजरात चुनाव से पहले और मध्य प्रदेश चुनाव से पहले मोदी भागवत तक में हड़कंप। आप देखिए दोस्तों किस तरीके से लिखते हैं और क्या-क्या इनका नैरेटिव होता है। मोदी भागवत के जरिए अपनी बात कह रहे हैं। इनको आकर के ऐसा लगता है कि मोदी भागवत जी बता रहे होंगे कि भैया पुण्य प्रसून जी ऐसे स्थिति है, ऐसे हालत खराब हो गई है। तो ये माहौल बनाया जाता है दोस्तों, और इसीलिए बड़े रिसर्च के साथ ये चीजें मैं आपके लिए लेकर आया हूं। अब मैं आपको तीसरा दिखाता हूं, इन्हीं का, पुण्य प्रसून वाजपेयी का, और ये भी टू विंडो में। आप देखिए बड़े ध्यान से, मोदी शाह की नाक के नीचे इतना बड़ा खेल कर गए केजरीवाल, गुजरात चुनाव का चौंकाने वाला सच। माहौल बनाया जाता है और सिर्फ एसी रूम में बैठकर माहौल बनाया जाता है। और मध्य प्रदेश चुनाव ये भी देख लीजिए, मामा तो काफी डर गए हैं, ये क्या बोल गए, एक दो नहीं पांचों राज्यों में खेल खत्म, खुद भाजपा वाले मानने लग गए। भाजपा वाले कौन से इनको मिल गए जो ये रिपोर्ट देते हैं, ये भी जानना बड़ा जरूरी है। और इसीलिए ये कहने का एक तरीका है दोस्तों, जो आपको सामान्य रूप से, सहज रूप से समझ में नहीं आएगा, क्योंकि लगता है कि बड़े पत्रकार हैं तो कुछ तो होगा, लेकिन कुछ नहीं होता। एसी कमरे में बैठकर ये माहौल बनाया जाता है और इसीलिए ये तस्वीरें सामने आती हैं। अब मैं ये जब टू विंडो आपको दिखा रहा हूं तो संदर्भ भी तो समझना पड़ेगा ना, ये तो गुजरात चुनाव का माहौल बना रहे थे ना, लेकिन गुजरात चुनाव का नतीजा क्या रहा पूरी दुनिया ने देखा। जिस गुजरात में भारतीय जनता पार्टी को हराया जा रहा था और 27 साल का शासनकाल, बोल रहे थे एंटी इनकम्बेंसी है, वहां प्रचंड जीत हासिल की, इतिहास की सबसे बड़ी जीत, और 182 में से 156 सीटों पर जीत दर्ज की। मैं अभी आगे और चीजें दिखाऊंगा, लेकिन जब ये संदर्भ आपको समझ में आएगा ना दोस्तों कि गुजरात में, जिस गुजरात में इतिहास बना दिया भारतीय जनता पार्टी ने, रिकॉर्ड जीत हासिल की, उसके लिए कैसे माहौल बनाया गया, और तब आपको समझ में आएगा कि मध्य प्रदेश में भी यही सब कुछ किया जा रहा है। अब चलिए दोस्तों आपको Deepak Sharma के बारे में बताते हैं। मैंने तो कई वीडियो देखे दोस्तों, गजब का माहौल बनाते हैं वो तो, मतलब बोलेंगे ऐसा ना कि आप समझ में नहीं आएगा। मतलब मैं तो आपको एक उदाहरण देता हूं, टू विंडो आपके सामने है, अभी बताता हूं। वो तो ऐसे बोलते हैं, आज मोदी जी महाराष्ट्र गए, आज amit shah उत्तर प्रदेश गए, इसका मतलब है दोनों राज्य हार गए, ये ऐसे कहते हैं। और इसीलिए मैं इनका दिखाना बड़ा जरूरी है। देखिए, गुजरात चुनाव से पहले मोदी का रथ गुजरात में फंस गया, हरा रहे हैं, हरा दिया, माहौल बनाते हैं। और इनका देखिएगा वीडियो। और अब आप देखिए मध्य प्रदेश में क्या लिख रहे हैं, 2024 की उल्टी गिनती शुरू, अपने सबसे मजबूत गढ़ में हारने जा रहे मोदी, मध्य भारत में डगमगा रही बीजेपी की नाव। है ना गजब? कुछ ना कुछ तो एंगल देना पड़ता है ना दोस्तों, वरना आपको लगेगा अरे ऐसे कैसे हो गया, कुछ तो वजह होगी। यही एंगल है कि 2024 की उल्टी गिनती मध्य प्रदेश से ये माहौल बनाया जाता है और इसीलिए ये देखना बड़ा जरूरी है। आगे बढ़िए, इन्हीं का मैं दिखा रहा हूं सर्वे। सर्वे की बात इनमें जरूर होती है, इसलिए दो सर्वे लेकर आया हूं। चुनाव के असली सर्वे ने उड़ाई मोदी शाह की नींद, नहीं जीते तो फिर क्या होगा? यह गुजरात चुनाव के लिए कहा जा रहा है। कौन सा सर्वे लेकर आए थे कभी नहीं बताएंगे। ये कौन से सर्वे से आपको बता रहे थे जहां प्रचंड जीत मिल रही थी और ये हरा रहे थे। और देखिए मध्य प्रदेश चुनाव से पहले चुनावी सर्वे ने उड़ाई मोदी शाह की नींद, क्या मध्य प्रदेश में भी बजने जा रहा बैंड? बड़े ध्यान से देखिए दोस्तों और हर लोगों तक पहुंचाइए। ये कैसे लोग हैं, कहां से सर्वे लाते हैं जिसमें हरा देते हैं, और उस राज्य में जहां इतनी प्रचंड जीत हासिल होती है वहां पर ऐसे सर्वे लेकर आते हैं जहां हरा दिया जाता है। ये केजरीवाल का तरीका है दोस्तों। और आगे बढ़िए, अब मैं आपको एक और दिखाता हूं। गुजरात हाथ से निकला तो मोदी का क्या होगा? Deepak Sharma, गुजरात हाथ से निकले निकला तो मोदी का क्या होगा? डरा रहे हैं, मोदी जी को डरा रहे हैं। गुजरात निकल गया मतलब मान कर चल रहे हैं। और देखिए यही पैटर्न, बड़े ध्यान से शब्दों को पढ़िएगा दोस्तों। इस तारीख से इतना क्यों घबरा रहे मोदी शाह? 3 दिसंबर 2023 यहां भी हरा दिए। मतलब ये मानकर चलते हैं कि मोदी जी गए, हार गए, मध्य प्रदेश हार गए, जैसे गुजरात हार गए तो क्या होगा? ये नए नए एंगल ढूंढ कर लाते हैं और इस प्रकार से माहौल बनाते हैं। अब आप Ajit Anjum जी पर आइए और देखिए बड़े ध्यान से, गुजरात चुनाव से पहले और मध्य प्रदेश चुनाव से पहले मोदी के गुजरात मॉडल की पोल खोलते लोग, ये आपको भक्त मीडिया नहीं दिखाएगा। गुजरात मॉडल की पोल खोलते लोग, ये गुजरात गए थे, लोग पोल खोल रहे थे, खोलने दीजिए, कुछ तो विरोधी भी होंगे ना, लेकिन उसके पीछे का नैरेटिव और पैटर्न पकड़ने का प्रयास कीजिए। अब देखिए मध्य प्रदेश में बीजेपी को ये देंगे सबसे बड़ा झटका, एमपी के युवाओं में इतना आक्रोश क्यों? मोदी मामा दोनों झूठे।
दोस्तों, लोकतंत्र है ना, लोकतंत्र में समर्थक भी होते हैं, विरोधी भी होते हैं और हर तरह के लोग होते हैं। ये तो हमारे ऊपर है ना कि हम समर्थकों के बीच पहुंचे या विरोधियों के बीच पहुंच जाएं या फिर न्यूट्रल तरीके से कहीं पहुंच जाएं। अब जहां विरोधी होंगे वो विरोध में ही बोलेंगे, लेकिन चूंकि आप एक या दो वीडियो ही दिन भर में डालते हैं और इस तरह के अगर वीडियो डालेंगे तो होगा क्या? इसीलिए मैं बोलता हूं ये माहौल है। माहौल कैसे बनाया जाता है वो तरीका मैं आपको दिखा रहा हूं। इनका एक और दिखाता हूं। गुजरात के लिए मोदी की धड़कन बढ़ी है, कुछ दिन तो हम गुजारेंगे गुजरात में। मोदी की धड़कन बढ़ गई है। आगे देखिए, एमपी में त्वरित सर्वे का ये नतीजा मामा और मोदी के होश उड़ा देगा। आप समझ रहे हैं कैसे बताया जाता है? इसके दो तीन तरीके होते हैं। एक तो ये होता है दोस्तों कि माहौल बना रहे हैं, दूसरा ये होता है कि जो विरोधी हैं उसमें जोश बढ़ने का काम करते हैं। लेकिन ये तरीका न्यूट्रल नहीं है। मैं आपको ये बताना चाह रहा हूं, ये न्यूट्रल तरीका नहीं है दोस्तों। इसमें सिर्फ और सिर्फ एजेंडा सेट करने का काम किया जाता है। और इसीलिए कांग्रेस के समय में ना ये जो बड़े-बड़े लोग थे, बड़े क्लास के लोग, खान मार्केट गैंग या फिर लेफ्ट लिबरल गैंग, उनका तरीका ये होता था, उनमें जनता से कोई लेना देना नहीं, इसी तरीके से माहौल बनाया जाता था। आगे बढ़िए, एक Abhisar Sharma है, देखिए बड़ी सूक्ष्मता से पकड़ने का प्रयास कीजिएगा। गुजरात चुनाव से पहले कह रहे हैं गुजरात मॉडल खल्लास, मोदी मैजिक, मैजिक ढलान पर। गुजरात मॉडल खल्लास, मोदी मैजिक ढलान पर। दोस्तों मैं वीडियो नहीं देख सकता सारे, और वीडियो देख भी लूं तो लगाऊंगा क्या, लेकिन इससे आपको पैटर्न पता चल जाएगा। और मैं तो चूंकि सुनता हूं कुछ कुछ वीडियो तो मुझे आइडिया भी है और इसीलिए मैं ये दिखा पा रहा हूं। गुजरात मॉडल खल्लास, मोदी मैजिक ढलान पर। सोचिए गुजरात में क्या हुआ था। और देखिए मध्य प्रदेश में godi media भी बोल रहा, कांग्रेस जीत रही, एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़, मोदी शाह की नींद उड़ी। कहने का तरीका है कि गए, सब जगह गए, देखिएगा नतीजा क्या निकलता है। ये तीनों हरा रहे हैं, एमपी, राजस्थान, छत्तीसगढ़, सारे राज्य हरा रहे हैं और इसी तरह गुजरात भी हरा रहे थे, लेकिन नतीजा क्या रहा ये हम सब ने देखा और इसीलिए ये बात दिखाना जरूरी है। और बहुत मेहनत के साथ दोस्तों ये चीजें आपको दिखा रहा हूं। अब चलिए सत्य हिंदी दिखाता हूं दोस्तों। ये भी कमाल की रिपोर्टिंग करते हैं, कमाल की खबरें दिखाते हैं, विश्लेषण करते हैं एक तरफा, लेकिन एक तरफा में माहौल कैसे बनाते हैं ये देखिए। मैंने इनका सर्वे बड़ा देखा, सर्वे पे बड़ा विश्लेषण करते हैं और सर्वे का दोनों विश्लेषण आपको दिखा रहा हूं, गुजरात चुनाव से पहले और मध्य प्रदेश चुनाव से पहले। बड़े ध्यान से देखिए दोस्तों, गुजरात बीजेपी के लिए चुनौतीपूर्ण, चुनौतीपूर्ण बता रहे हैं उस गुजरात के लिए जहां पर भारतीय जनता पार्टी ने 27 साल के बाद रिकॉर्ड बना दिया। अब देखिए मध्य प्रदेश, तीनों राज्यों में बीजेपी हारेगी। अब किसी ना किसी का तो वो लेना है ना। अब सी वोटर सर्वे अगर ये कहती, पता नहीं क्या दिखाया कि भाजपा जीत रही है तो बदल देते, नहीं दिखाते, लेकिन इसमें दिखाएँगे। ये सिर्फ चूज एंड पिक वाली स्थिति है, वहाँ से उठाएँगे और अपने काम का हिस्सा दिखा देंगे, सिर्फ माहौल बनाने के लिए, इसीलिए मैंने दिखाया। सत्य हिंदी का एक और देखिए, बीजेपी के लिए गुजरात जीतना आसान नहीं। अब किसी ने कहा होगा कौन कह रहा है, क्या कह रहा है, किसको पकड़ के कहलवा रहे हैं, लेकिन हरा दिया। बीजेपी के लिए गुजरात जीतना आसान नहीं। और मध्य प्रदेश में देखिए सब कोट अनकोट में है, बड़े ध्यान से। मध्य प्रदेश चुनाव में कांग्रेस बीजेपी से काफी आगे। हमने थोड़ी ना कहा, किसी ने कहा, अब उसको हमने कोट अनकोट में डाल दिया। अरे भैया, कहना वाला तो आप ही सेलेक्ट करते हो ना, जो भाजपा की बुराई करेगा उसी को सेलेक्ट कर लोगे। तो ये स्थिति है। और आगे बढ़िए, अब मैं आपको Sanjay Sharma 4 पीएम, बड़ा एकदम से दम भरते हैं, बहुत तेजी से आगे बढ़ रहे हैं, क्या करके आगे बढ़ रहे हैं देख लीजिए। गुजरात चुनाव से पहले मोदी और शाह ने देखा गुजरात का असली सर्वे, फिर आ गया पसीना। कौन सा सर्वे देखा, किसने बताया आपको? कुछ नहीं मिलेगा, बस इंटरनल सर्वे। इन्हीं को लगता है पूछ के सर्वे कराया गया होगा, कुछ तो होगा। अभी आप देखिए क्या नतीजा रहा। मध्य प्रदेश भी देख लीजिए, मध्य प्रदेश का पहला ओपिनियन पोल 100 का आंकड़ा भी नहीं छुपाएगी भाजपा, समझ जाइए। और इसीलिए मैं आपके पास लेकर आ रहा हूं। और देखिए 4 पीएम ही दिखा रहा हूं दोस्तों। गुजरात हो या हिमाचल, भाजपा कहीं बगावत तो कहीं केजरीवाल के भंवर में फंस गई। बगावत, बगावत से ही हारेगी भाजपा। और मध्य प्रदेश देखिए, भाजपा में भयंकर विरोध, भारी बगावत, हजारों नेताओं का सामूहिक इस्तीफा, एमपी से दिल्ली तक मचा हड़कंप। ढूंढते रहिए, कहीं नहीं मिलेगा। क्या हड़कंप है, अगर मिलेगा तो गुजरात में ही मिला होता, फिर तो गुजरात हार गए होते। यहां तो उल्टी गंगा बह रही थी। और आइए एक 4 पीएम का और रखा है सेलेक्ट करके, गुजरात से ही प्रारंभ होगी भाजपा के पतन की शुरुआत। भाजपा के पतन की शुरुआत, भाजपा तो हारेगी ही गुजरात, पूरे देश में भी पतन हो जाएगी। और मध्य प्रदेश देखिए कैसे लिख रहे हैं, और मोदी के नाम पर, मोदी के अहंकार ने डुबो दी मध्य प्रदेश में भाजपा की लुटिया। ये असली कहानी है। अब मैं आपको दोस्तों कुछ रिसर्च डीबी लाइव, ये भी बड़ा अपने आप को बड़ा चैनल बताता है और इसके अच्छे व्यूअर्स भी होते हैं। आप देखिए, गुजरात हिमाचल चुनाव में बड़ा उलटफेर, बीजेपी को सताया राहुल का डर, गुजरात में हरा दिया था। और आप देखिए बीजेपी को एमपी में, एमपी में बीजेपी को मिलेगी हार। ऐसे कोई लिखता है क्या? लेकिन ये लिखते हैं। आप जरूर देखिएगा दोस्तों, इधर के इकोसिस्टम और उधर के इकोसिस्टम में आपको सारी चीजें पता चल जाएंगी। और आपको बगावत का इसका दो दिखा रहा हूं, गुजरात बीजेपी में बड़ी बगावत, इसीलिए हार जाएगी। और देखिए शिवराज ने फूंक दिया बगावत का बिगुल। आपको पता है कि शिवराज ने बगावत का बिगुल फूंका? बताइए अगर फूंका हो तो, तब सारी चीजें समझ में आ जाएंगी। तो ये तो एजेंडा है दोस्तों। अब एक आखिर में दिखा देता हूं दोस्तों डीबी लाइव का ही गुजरात चुनाव मजबूत हो रहा कांग्रेस का किला, और मध्य प्रदेश इस बार कांग्रेस की सरकार। दो तरीके दिखाए ना आपको, एक तो भाजपा बुरी स्थिति में, भाजपा गिर रही है, और दूसरी तरफ उठ कौन रहा है, तो किसी को तो बताना पड़ेगा। तो कांग्रेस की सरकार बनेगी, कांग्रेस का किला मजबूत होगा। देखिए अगर खबर दिखानी होती ना दोस्तों तो ये सारी चीजें नहीं करनी पड़ती, लेकिन चूंकि खबर की आड़ में माहौल बनाते हैं और इसीलिए ये बात समझना जरूरी है। मान लीजिए जिस तरीके से गुजरात में इन लोगों ने सर्वे किया, गुजरात में इतनी बड़ी प्रचंड जीत हुई, क्या इन लोगों ने जरा सी भी उस पर टिप्पणी की कि हम गलत हो गए? नहीं किया। किसी को भी देख लीजिएगा। तो कुल मिलाकर के दोस्तों, मैंने पुण्य प्रसून वाजपेयी, Abhisar Sharma, Deepak Sharma, 4 पीएम तमाम चैनलों को इसलिए इकट्ठा किया दोस्तों ताकि आपको पता चले कि इस देश में ये लोग लोकतंत्र के बारे में सोचते क्या हैं। आपको लगता है कि आप वोट देकर सारी चीजें तय करते हैं, लेकिन एक ऐसा गिरोह काम करता है जिसे प्रधानमंत्री भी ने, प्रधानमंत्री मोदी ने भी खान मार्केट गैंग कहा था। ये गैंग ऐसा है दोस्तों जो लोगों के दिमाग में घुसकर उसे बदलने का प्रयास करता है, कोशिश करता है, बल्कि कोशिश से ज्यादा साजिश रचता है। और इसीलिए इन चीजों को देखना बड़ा जरूरी है। और इसीलिए दोस्तों मैंने बड़ा परिश्रम किया। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आपको मेरा ये प्रयास अच्छा लगा होगा। आप कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि ये जो रिसर्च मैं करता हूँ, जिस तरीके से मैं तुलनात्मक अध्ययन टू विंडो में प्रस्तुत करता हूँ, वो आपको कैसा लग रहा है। तो मुझे इजाज़त दीजिए, बहुत बहुत धन्यवाद। इस वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए, कमेंट कीजिए और इस बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। नमस्कार।